Hello guys, what's up, this is CG tutorials और ये वीडियो है आपका bonus video. Actually bonus video मतलब कि आपको POLITICS पढ़ने का ज़रूरत नहीं है। NCERT जो होता है ना सिक्स सेवन एट का पढ़ने बोलते हैं, वो ज़रूरत नहीं है because उसमें ज़्यादा कुछ रहता नहीं है। आपको बेसिकली क्या है वो कैसा है ये आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो वो बस पता करना चाहिए रहता है। तो उस पूरे बुक में क्या लिखा है ये मैं आपको छोटा सा चीज़ रिवाइज करके बता दूंगा और जो मेन मेन पॉइंट्स है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो let's start. पहला जो उसमें लिखा है वो लिखा है इक्वल राइट टू वोट। जैसे हमको पता है कि चाहे वो कोई भी समाज का हो, कोई भी कास्ट का हो, he has a right to vote for his favourite candidate. कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनको तुम छोटे हो तुमको वोट नहीं देना चाहिए, छोटे इन the sense छोटे कास्ट का, ऐसा बिल्कुल नहीं है INDIA में, ठीक है। तो this is what equal right to vote is. अब इसमें आप स्टोरी बिल्डअप कर सकते हैं, but as a part of revision, as a part of doing UPSC, CGPSC, हमको इतना बस पता रहना चाहिए। ये तो आपको पता ही होगा, but just a part of revision I am saying this. अब ये है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। अब देखिए ये जो है ये थोड़ा सा मतलब नया पॉइंट है, पर इसमें कुछ है नहीं। इसका मतलब यही है कि एक EQUALITY होनी चाहिए हर एडल्ट ऑफ अ कंट्री जो अपने उसके पास पैसा कितना है या उसको किस कम्युनिटी से बिलोंग, बिलोंग करता है उसको वोट देने का अधिकार है। It's not like कि सिर्फ अमीर ही अमीर, अमीर को वोट देंगे या गरीब ही मतलब गरीब को वोट देंगे। Everyone has a right in respect of its sorry in respect of his wealth community, like it's written here. अब अदर काइंड्स ऑफ EQUALITY क्या क्या रहता है? बेसिकली जो है कास्ट सिस्टम रहता है। अभी भी ये गांव तरफ बहुत चलता है कि आप देखेंगे, आप लोग, हम लोग गांव जाते हैं तो अभी भी लो कास्ट को कम प्रेफरेंस दी जाती है और सारे जो घर के छोटे मोटे काम है वो लोग कास्ट करते हैं, बल्कि ऐसा नहीं होना चाहिए because अब मॉडर्नाइजेशन आ गया है, अब सबको EQUALITY मिलती है। अब देखिए एक नया एक है ओम प्रकाश वाल्मीकि जी, एक फेमस DALIT राइटर हैं। DALIT वर्ड यूज़ करना मेरे को अच्छा नहीं लगा, लेकिन फिर भी बुक में जैसा लिखा है वैसा मैं आपको दिया। और इन्होंने बुक लिखी थी जूठ-, जूठन करके, ये उनकी लाइफ के ऊपर है कि क्या क्या उनको फेस करना पड़ा as a lower caste people person. अब EQUALITY इन डेमोक्रेसी किस बेसिस पे होनी चाहिए? वो होनी चाहिए डिग्निटी पे होनी चाहिए। मतलब आदमी का अगर वो चीज़, अगर आदमी की क्या बोलते हैं डिग्निटी, मतलब खुद का एक आत्म स्वाभिमान बोलते हैं ना वैसा। जेंडर पे होना चाहिए EQUALITY, ऐसा नहीं कि लड़की है या लड़का है। कास्ट पे होनी चाहिए, ये तो हो गई है आजकल। रिलीजन पे होनी चाहिए, लॉज पे होनी चाहिए, access to all the facility, सब फैसिलिटी एक्सेस करना चाहिए, एटीएम से लेके पब्लिक बूथ से लेके एवरीथिंग, हॉस्पिटल तक, मेन तो हॉस्पिटल रहता है और एफआईआर के लिए पुलिस स्टेशन रहता है। अब, अब देखते हैं गवर्नमेंट में क्या क्या कर रहे हैं। अब गवर्नमेंट ने एक फैसिलिटी लाई थी गवर्नमेंट कैसे हेल्प करता है? हेल्प करता है पहले तो लॉ बना के, सेकंड करता है स्कीम चला के, जिससे कि लोग जागरूक हों और जो जो कम्युनिटी जिनको अभी तक एडवांटेज नहीं मिला है उनका फ़ायदा हो। और मिड डे मील स्कीम चलाई थी तमिलनाडु ने, वो फर्स्ट स्टेट था, 2001 में था। और ऐसा रिपोर्टेड था कि अर्लियर जो चिल्ड्रन थे वो घर भाग जाते थे लंच के टाइम पे, वो वापस नहीं आते थे बिकॉज उनको पढ़ने में उतना इंटरेस्ट नहीं रहता था। लेकिन जब से ये चला तो उन लोग को रुकना पड़ता है यहाँ पे, उन लोग आते हैं पढ़ते हैं। इवन पहले उनके घर वाले बोलते थे कि क्यों जाओगे, घर घर में काम करो, पर अब वैसा नहीं है। तो अब कई जगह क्या होता है, जो खाना बनाती हैं वो भी उनके लिए भी रोजगार है, टीचर लोग को भी अच्छा मिलता है, लोग इस बच्चे स्कूल में आ रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, बच्चों का क्या बोलते हैं स्टमक जो पेट फुल अच्छा रहता है, न्यूट्रिशन आ रहा है उनको, सब कुछ सही है। अब सिविल राइट मूवमेंट्स था, ये कहाँ था? रोज़ा पार्क में था, ठीक है, ऐसे ऐसे याद करिए, 1964 में हुआ था। अब देखिए एक आर्टिकल 15 है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, ऐसे आर्टिकल का एक वीडियो बनेगा पूरे आर्टिकल्स का, वो एकदम डिटेल में समझाऊंगा मैं, लेकिन अभी स्टार्ट करते हैं। इसका मतलब क्या है, इसमें हुआ क्या है, ये इस बेसिस पे है, EQUALITY के बेसिस पे। इसमें बोला है कि कोई भी discrimination religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ के इसमें उसको कभी भी डिस्क्रिमिनेट नहीं करना नहीं करना चाहिए किसी भी सिटीजन के लिए। और कोई भी सिटीजन किसी भी रिलीजन, कास्ट और समाज, प्लेस और कहीं का भी हो, उसको कोई भी रेस्ट्रिक्शन या डिसेबिलिटी ऐसा कुछ नहीं आना चाहिए। किसके लिए? किसी पब्लिक रेस्टोरेंट्स में, किसी दुकान में जाने के लिए, किसी होटल में जाने के लिए, किसी प्लेसेस ऑफ पब्लिक इंटरटेनमेंट इंटरटेनमेंट में जाने के लिए। तो आर्टिकल 15 जो थोड़ा बहुत है वो किसके लिए है? EQUALITY के लिए है, ठीक है। और जो नॉर्मल जो गवर्नमेंट हैं वो जैसे कि you wells, tanks, बात बेथिंग घाट लाइक तालाब बोलते हैं, रोड्स, और जहाँ जहाँ पे पब्लिक रेस्ट रिजॉर्ट है जो कि स्टेट फंड से मेंटेन किया जाता है, वो सारे आदमी के लिए, सिर्फ एक आदमी के लिए नहीं है। और फिर आते हैं हम रोल ऑफ गवर्नमेंट क्या होता है। अब देखिए इस तरफ जो है वो सब प्रो पॉइंट है, ये तो है वो प्रो होने के बाद जो है डिस्करेजमेंट वाला पॉइंट है ये, ठीक है। लाइक INDIA जो है वो लार्जेस्ट नंबर मेडिकल कॉलेज है वर्ल्ड में और बहुत सारे डॉक्टर प्रोड्यूस करता है। अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड डॉक्टर जो है वो हर साल क्वालिफाई होते हैं। लेकिन जो मोस्ट डॉक्टर हैं वो अर्बन एरिया में सेटल हो जाते हैं और लोगों को बहुत जो गांव पे रहते हैं उनको दूर जाना पड़ता है अच्छे डॉक्टर्स के लिए। अभी भी आपके जो नाना गांव होगा या दादा गांव होगा वहाँ पे प्रॉब्लम होगी, ठीक है। हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हुई है। 1950 में सिर्फ दो सौ दो हज़ार सात सौ के आसपास हॉस्पिटल थे। अब 1991 में वो अराउंड फिफ्टी परसेंट बढ़ के, वो फिफ्टी परसेंट नहीं बोलता मैं, अराउंड फाइव हंड्रेड परसेंट बढ़ के वो ग्यारह हज़ार हो गए। अब दो हज़ार में उन्होंने वो और अराउंड फिफ्टी परसेंट मोर बढ़े, वो ग्यारह हज़ार से दो हज़ार में ही वो एटीन हो गए। लेकिन अभी भी लोग मरते हैं और वो भी किससे मरते हैं? ट्यूबरक्लोसिस से, खांसी वाली जो बीमारी होती है अभी भी, बिकॉज उतना ज़्यादा सैनिटेशन नहीं है हमारे पास। अब मेडिकल टूरिस्ट आते हैं लोग लोग बाहर दूर दूर से, लाइक केरला में आप देखे होंगे बहुत सारे प्लेयर्स आते हैं अपना थेरेपी कराने के लिए। और सो और चेन्नई में बहुत बड़ा कैंसर हॉस्पिटल है, यही पता होगा आपको। और बहुत बड़ा हार्ट का हॉस्पिटल है, इवन हैदराबाद में एक हॉस्पिटल है। बट अभी भी प्योर क्लीनिंग वाटर नहीं मिलता लोगों को पानी पीने के लिए, ठीक है। उसके कारण डायरिया, वॉर्म्स, हेपेटाइटिस ये सब होता है। और INDIA में जो है वो फोर्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मेडिसिन का वर्ल्ड पे, उसके बाद भी चिल्ड्रंस को एडिक्वेट अमाउंट ऑफ फूड नहीं मिलता। अब इसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है? गवर्नमेंट ने इसके लिए पब्लिक हेल्थ सर्विस लाया है, और जहाँ पे प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, हर एक पर्टिकुलर एरिया में एक सेंटर होता है। तो इससे क्या होता है, क्वालिटी सर्विस मिलती है, या तो फ्री में मिलती है या तो लो कॉस्ट में मिलती है। जो पुअर जो रहते हैं गरीब, वो ट्रीटमेंट ले सकते हैं। हमारे घर तरफ भी सिम्स होगा, जिला अस्पताल होगा, और रायपुर में बहुत सारे हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अस्पताल है, वहाँ पे फ्री में होता था कि वो एक्शन हो, वो सेफ रहें, डिजीज़ से बचें। और like disease like tuberculosis, malaria, jaundice, cholera, diarrhoea, chikungunya etcetera, ठीक है ना। अब प्राइवेट, अब बाय द वे मलेरिया जो होता है वो एनाफोलिस मॉस्किटोस होता है, और जो, जो क्या बोलते हैं डेंगू होता है वो एडीज मॉस्किटोस काटने से होता है। तो ये आपका थोड़ा सा साइंस पोर्शन आ गया इसमें। अब प्राइवेट हेल्थ और जॉन्डिस पता है, पीलिया बोलते हैं, पानी के कारण होता है वो। प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटीज होता है, बहुत सारे रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं। इनके यहाँ पे क्या होता है, हाई हाई क्वालिटी स्टफ रहते हैं। लाइक हम लोग पैथोलॉजी लैब जाते हैं, एक्सरे होता है, अल्ट्रासाउंड होता है। जब अल्ट्रासाउंड बेसिकली क्या होता है कि अंदर के ऑर्गन्स को देखने के लिए होता है वो, कि वो वेल हाँ वेल बिहेव्ड है नहीं। बेसिकली ये या तो कैंसर डिटेक्ट करने में होता है, अन अननेचुरल थिंग्स जो होते हैं अंदर में वो उनके उनको डिटेक्ट करने के लिए होता है। और बेसिकली आप सुने होंगे कि ये सोनोग्राफी बोलते हैं इसको, जब आ, महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं उनके लिए होता है। और प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, प्राइवेट फर्म्स, अपोलो सुना होगा, बहुत बड़ा नाम है, ठीक है। मेट कार्ट, आजकल तो नेट मैट से सब ऑनलाइन भी आ गए हैं, तो यहाँ से हम मेडिसिन खरीद सकते हैं। अब हेल्थ केयर और EQUALITY क्या है, देखिए पूरा 7th class EQUALITY पे लगता है मेरे को तो। इज़ एडिक्वेट, लाइक हर जगह हेल्थ केयर अवेलेबल है, हाँ है, लेकिन पब्लिक है कि प्राइवेट है। आप देखेंगे आपकी ट्वेंटी परसेंट ऑफ पॉपुलेशन जो है वो मेडिसिन अफोर्ड कर पाती है, बाकी लोग तो कर ही नहीं पाते। कई लोग तो एडमिट होते हैं लेकिन उनका इलाज के लिए उनके पास पैसे नहीं रहते। और कई लोग कैसा है, जो गरीब लोग हैं वो अपने इलाज कराने गए और कर्ज में डूब के आते हैं वापस। तो क्या होता है, क्या कर सकते हैं, ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो हाँ, ऐसा कोई व्यवस्था करे, जैसे आजकल दवाई सस्ते में मिलती है, कई सारे इलाज सस्ते में होते हैं। और तो और लेकिन आप देखेंगे कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में अभी भी लाइन लगी रहती है और डॉक्टर्स उतने अटेंटिव नहीं होते, और वहीं आप प्राइवेट में जाएंगे डॉक्टर अटेंटिव होते हैं। तो लोग भी चाहते हैं कि प्राइवेट में जाए, हमारा जो शरीर है वो अच्छे से उसकी देखभाल हो। बट स्टिल जो गरीब लोग होते हैं उनके पास कोई चारा नहीं होता, वो गवर्नमेंट में ही जाते हैं। और अब हुआ क्या था, अब कैसे इसको बढ़ा सकते हैं। केरला जो पहला स्टेट था, इन्होंने 1996 में क्या किया था, 40% of the entire state budget को उन्होंने पंचायत और आंगनबाड़ी को दे दिया था। उससे क्या हुआ कि पंचायत ने बहुत सारे व्यवस्था को लाइक ट्यूबवेल बनवाया, हेल्थ फैसिलिटीज़ की अच्छी की, हर जगह डॉक्टर अपॉइंट किया गया, और आंगनबाड़ी खुले। आंगनबाड़ी जो है महिला विकास, ठीक है, आंगनबाड़ी बच्चों का विकास होता है, महिलाओं का विकास होता है, बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ खुलते हैं ऐसे में। अब एक था कि कोस्टा रिका, कोस्टा रिका एक कंट्री है, उसका अप्रोच था वो थोड़ा सा हमारे लिए इलॉजिकल है, बिकॉज हमारे पास पाकिस्तान है, चाइना है। कोस्टा रिका ने एक इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया कि वो आर्मी ही नहीं रखेंगे अपने कंट्री में। So the entire fund of the army वो पूरा चले गया मेडिकल में और पब्लिक अपलिफ्टमेंट में, हेल्थ अपलिफ्टमेंट में। इससे उनको बहुत फ़ायदा हुआ। हम नहीं कर सकते ये मेरे ख्याल से, because in unless और until we have a family friendly relation with Pakistan and China, we can't do this. And MLA ये होता है member of member of legislative assembly होता है। बेसिकली एक पॉलिटिकल पार्टी होती है जो, और एमएलए क्या होता है, हर एक जगह का जो पर्सन, एक आदमी खड़ा होता है इलेक्शन के लिए, वो जब जीतता है तो वो एमएलए बनता है, ठीक है। अब जो पॉलिटिकल पार्टी जो मेजोरिटी में रहती है उसको रूलिंग पार्टी बोलते हैं, और जो अदर मेंबर्स रहते हैं उनको और अपोजिशन बोलते हैं। अब कितना फिफ्टी परसेंट ज़्यादा जीतना चाहिए उनको, ठीक है ना। अब डिबेट क्या होता है लेजिस्लेटिव असेंबली में, डिबेट क्या होता है? डिबेट ये होता है जो आप लोग सुनते हैं लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा में, कि लोगों के जो प्रॉब्लम्स है उसको अपोजिशन लेके आती है, और जो गवर्नमेंट है वो उसके खिलाफ में या विरुद्ध में या साथ में उसके लिए जो इम्प्रूवमेंट के वर्क हुए हैं उस पर अपना वो अपना सुझाव देती है और अपने कार्य को बताती हैं। अब स्ट्रगल ऑफ EQUALITY, तवा मत्स्य संघ, ये क्या था? ये फिशर वर्कर्स कोऑपरेटिव था। यहाँ पे क्या हुआ था कि सतपुरा फॉरेस्ट जो है वो ख़त्म कर दिया गया था। वहाँ पे जो वो होता, जो कहाँ से होता है, वो महादेव हिल्स छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से होता है। एक तवा रिवर्स है जो बैतूल से फ्लो होती है, जो नर्मदा को ज्वाइन करती है होशंगाबाद में। ये 1958 में स्टार्ट हुआ, 1978 में कंप्लीट हो गया। अब जो 1994 में क्या हुआ, गवर्नमेंट ने इस बांध में या इस रिवर पे जो फिशिंग का जो राइट्स है वो दे दिया एक प्राइवेट कंपनी को। तो इसके कारण पूरा जो वहाँ के जो ट्राइब्स थे उनका लिटरली सारा अर्निंग चले गया, ठीक है। और उस चक्कर में वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई। तो इसके लिए उन्होंने फिर एक रायट किया, रिवॉल्ट किया, उन्होंने रोड ब्लॉक किया और बहुत सारे उन्होंने एक तरह से आंदोलन किए, रिवॉल्यूशन लाया, जिससे कि गवर्नमेंट ने बोला कि ठीक है, ताकि इनको दिया गया। अब इससे इनका क्या फ़ायदा होता है, वहाँ की पूरी एरिया फिशिंग पे डिपेंड रहती थी, तो उससे उनके घर का पेट चलता था। तो बेसिकली अगर आपको कुछ चाहिए तो as a democratic people we need to raise our voice, otherwise government and private contractor will do everything to gain profit. Same वैसे हुआ वुमेन EQUALITY में, लखनऊ में हुआ था एक बार 2001 में, जिसमें वुमेन EQUALITY के लिए हुआ था, ठीक है, 15,000 पीपल ज्वाइन किया। तो basically this are the small small stuff हमको पता रहना चाहिए कि वुमेन EQUALITY क्या है। ये सब क्वेश्चंस लिखने में, आंसर्स लिखने में फ़ायदे होते हैं। तो this is CLASS7th NCERT. If I miss any point please tell me, it will be helpful for me also and yourself also. Thank you, thanks a lot.